नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Sameer Singh Garden में। और जैसा कि आप देखते हैं कि हम छत पर बालकनी में सारी ऑर्गेनिक सब्जी उगा के खाते हैं, फूल लगाते हैं, फल लगाते हैं। तो देखिए अब सर्दियों की जो सब्जियां थी वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएंगी। अब जैसे देखिए टमाटर इतने लगे हुए थे, टमाटर ने बड़ा रुलाया था लोगों को, लेकिन हम अपना ही टमाटर चलता रहता ही नहीं। गमलों में देखिए यहाँ से वहाँ तक सब में टमाटर लगा है। और सिर्फ देसी ही नहीं, ये विदेशी टमाटर भी जो येलो कलर के, ये देखिए ये विदेशी टमाटर भी इन गुच्छों में फल रहा है और जबरदस्त फल आप देख सकते हैं कि कितने कितने इस तरह से गुच्छों में बल्ब के आकार के टमाटर लगे हुए हैं। और जिनका कलर जो है देखिए बिल्कुल येलो कलर में होता है, इस रेड कलर का टमाटर नहीं है ये। तो ये सब चीजें लग गई, बैंगन लग गया, टमाटर है, धनिया है, पालक है, मेथी है, गाजर है, मूली है, सलगम है, ये सब चीजें लग गई। लेकिन अब जो गर्मियां आ रही है तो लोग थोड़े से परेशान हैं कि गर्मियों में कौन सी सब्जी लगाएं, क्योंकि अक्सर जब आप सर्च करते हैं तो वो सब्जियां मतलब सारी सब्जियां दिखा देता है, तो पता नहीं होता है। जो सीड्स गर्मियों में लगने वाले हैं उसका खुलासा करने आ रहा हूं आपके सामने कि भाई कौन-कौन सी सब्जियां हम लगा सकते हैं, कब लगा सकते हैं, कैसे लगा सकते हैं, ताकि आप लोग अपने घर में टाइमली लगाएं। और जब मार्केट में ये सब्जी महंगे में आती है, जैसे भिंडी 100-200 रुपये किलो में मिलती है और आपके घर में भिंडी 250 ग्राम भिंडी भी निकल रही हो तो आप बहुत खुश होंगे। और सबसे बड़ी बात है कि बिना पेस्टिसाइड या बिना केमिकल के ये हमारी ताज़ा तरीन सब्जियां निकल सकती है जब हम अपने घर में लगाएं। और ख़ास बात यह है कि इसके लिए कोई ज़मीन, कच्ची ज़मीन की ज़रूरत नहीं है। आप देखिए छत पे रखा हुआ है और इन गमलों में रखा है, 14-14 इंची के गमले हैं। भिंडी का तो ऐसा है कि इन 10 इंची गमलों के अंदर भी आप रख करके चार-चार पौधे उगा सकते हैं। 10 गमले रख लिए आपने तो आपकी घर की भिंडी की ज़रूरत जो है वो पूरी हो जाती है दोस्तों। तो आइए और ऐसी सब्जियां देखते हैं और फिर हम आपको बताते हैं कि कौन सी सब्जी इस मौसम में यानी कि जनवरी फरवरी में लगा दें हम, ताकि मार्च ऑनवर्ड जो है हमारी फ्रूटिंग शुरू हो जाए। तो कई लोगों के दिल में बहुत गलतफहमियां हैं कि जी हम बेल वाली तोरी घिया नहीं लगाएंगे, उसकी तो बेल बड़ी लंबी हो जाती है। तो मैं दोस्तों ये भी खुलासा करूंगा कि इस मौसम की जो सब्जी है उसकी बेल इतनी इकट्ठी नहीं होगी जहाँ के आपके पास जगह नहीं है। आपके पास छोटी सी जगह है तो दो ढाई फुट के पौधे में ही फल आना शुरू हो जाएगा घिया तोरी के अंदर, करेले के अंदर। बहुत लंबे बेल की, बहुत लंबे जगह की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आइए जानते हैं ऐसी सारी जानकारियां इस सीजन की सब्जियों के बारे में। तो दोस्तों ये देखिए, ये जो सब्जियां हैं ये सारी इस सीजन में यानी कि जनवरी फरवरी में मार्च में लगाने लायक सब्जियां हैं। जितनी जल्दी आप लगा लेंगे उतनी जल्दी ये फ्रूटिंग कर जाएगा दोस्तों। तो इसको मैं डिटेल से बताऊं इससे पहले दिखा दूं कि जैसे लौकी हमारी लगी हुई थी, लौकी में फल देखिए इस तरह से लौकी में फल आ रहा है और इस तरह से फल है, ये देखिए लाइन से लगी हुई है।
तो क्या यही लौकी पूरे साल चल जाएगी? नहीं दोस्तों, बिल्कुल भी नहीं चलेगी। अक्सर हम यही सोच लेते हैं कि बेल तो लगी हुई है, लेकिन जैसे कि सर्दियों की लौकी थी, देखिए कितनी लंबी लंबी लौकी लगी है, यहाँ पे 12-12 किलो की लौकी लगी हुई है, लेकिन ये सर्दियों की थी। सर्दियां खत्म हुई और सर्दी जैसे खत्म होगी खत्म हो जाएगा, और सर्दी की वजह से देखिए बहुत ज्यादा पाला पड़ने की वजह से खराब हो गया है। अक्सर लोग क्या सोच लेते हैं कि एक ही बीज है, लौकी ही तो है, हम जो है इसी को लगा लेंगे हर सीजन में। यही रीजन है कि ये बेल इकट्ठी हो जाती है और आपका जो फसल है वो नहीं मिलती। तो इसीलिए अलग अलग गर्मियों की सीजन की अलग होती है, सर्दियों की अलग, बरसात की अलग होती है। बरसात वाली अब तक आपकी चल जाएगी, लेकिन गर्मियों वाली जब तक एटमोस्फेयर के अंदर हीट है, यानी कि थर्टी प्लस टेम्परेचर है, तब तक तो फल देगा। इसके बाद वो जैसे ही मॉइस्चर आएगा एटमॉस्फेयर में, बरसातें आने वाली होंगी, वैसे ही खत्म हो जाता है। तो अब जो सब्जियां लगाएंगे, जो मैं बीज दिखाने जा रहा हूं, उनमें से कोई सब्जी ऐसी नहीं है बड़ी बेल होगी, छोटे से छोटे पौधे में फल देना शुरू कर देगा। अब टमाटर की बात है, टमाटर भी लोग सोचते हैं कि पूरा सीजन चला आएगा। जैसे कि देखिए टमाटर पूरा गुच्छों में लगा हुआ है, तो क्या ये पूरा साल चलेगा गर्मियों में? बिल्कुल नहीं चलेगा। ये मैक्सिमम अप्रैल तक ये फल देगा, इस तरह से ऊपर चलता जाएगा। लेकिन आगे जो है वो हमें गर्मियों का टमाटर अलग लगाना होता है। अब ये करेला गर्मियों का है, ये करेला गर्मियों का ऐसा है, मैक्सिमम दो से ढाई फुट का होते होते इसके अंदर फ्रूटिंग शुरू हो जाएगी। पंपकिन है, पंपकिन का भी ऐसे ही है, दो ढाई फुट तीन फुट में ये शुरू हो जाएगा। ककड़ी, ककड़ी भी ऐसा ही वैरायटी रहती है इस टाइम की। और सबसे जल्दी ये फल देने वाला चप्पन कद्दू बोलते हैं, जो कि हमारे डाइजेशन के लिए, सेहत के लिए, पेट के लिए, और जिनको कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, मोटापा है, उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया है। ये तो तीस से पैंतीस दिन के अंदर फ्रूटिंग शुरू कर देता है। तोरी हो गई, तोरी बहुत बढ़िया है, बॉडी को एसिडिक अगर बॉडी है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए। हरी मिर्च सबकी ज़रूरत है, इसको लगा सकते हैं। आगे ये टमाटर आ गया, देखिए जो गर्मियों वाला, गर्मियों वाले टमाटर में क्या खासियत होती है, इसका छिलका थोड़ा मोटा होता है ताकि गर्मी को सह सके। आगे टिंडा, जो लोग खाते हैं टिंडा, ये धनिया पत्ता आ गया, इसको लगा सकते हैं। लेकिन इसमें क्या है, तीन दिन यानी कि बहत्तर घंटे तक पानी में भिगो के रखिए इसको। इसके बाद आप लगाएंगे तो मात्र और मात्र पाँच दिन के अंदर ये धनिया आपका उग जाएगा। अगर ऐसे ही डाल दिया तो नहीं उगेगा। दूसरी बात ये भी होती है, देखिए हम ये दो फाड़ किया हुआ धनिया दे रहे हैं। कई बार क्या करते हैं लोग साबुत धनिया ही बो देते हैं, उसमें भी टाइम लगता है। तो ये दो फाड़ ऑलरेडी किया हुआ है, बस आपको बहत्तर घंटे पानी में भिगोना है और फिर अपने क्यारी में या गमले में या तसले में बो लेना है। अब भिंडी की बात है, भिंडी कहते जी थोड़ी सी भिंडी कैसे काम चलेगी, तो जैसे मैंने बताया भिंडी एक ऐसा पौधा है कि दस इंची गमला है, उसमें तीन तीन चार चार पौधे लगा दें और दस गमले लगा देंगे तो लगभग तीस पौधे हो गए। तीस पौधे पे एटलीस्ट एक पौधे पे एक भिंडी आएगी, तीस पौधे पे तीस चालीस भिंडी आ जाएगी, तो आपकी जो ज़रूरत है वो पूरी हो सकती है। खीरा, खीरा भी लगाया जा सकता है, हाइब्रिड में है, छोटे ही बेल में खीरा देना शुरू कर देता है। ये जुकुनी जो आती है, जुकुनी, ये भी आप गमलों में लगा सकते हैं। लौकी, लौकी एक बहुत बढ़िया मीडियम होता है बॉडी को डिटॉक्स फ्री करने का, या जो डायबिटिक लोग हैं उनके लिए कई बीमारियों में ये बहुत काम की चीज़ होती है। तो ये तो हमें बारह महीने तीस दिन चाहिए होते हैं, और गर्मी में तो गर्मी ज़्यादा पड़ती है तो लौकी खा करके आदमी को, जिनको पित्त और उसकी दिक्कत रहती है, तो उन लोगों के लिए भी बहुत बढ़िया काम करता है। तो गर्मियों में लौकी की सब्ज़ी खाना बहुत सेहतमंद माना जाता है। आगे खरबूजा यानी कि मस्क मेलन, तो इनका भी आप लगा करके और छोटे में ही फल, छोटी जगह में फल ले सकते हैं, किसी ग्रो बैग में और ऐसी जगहों पर। अब इतनी सारी जो वैरायटी है हर जगह अवेलेबल नहीं होती। एक तो मकसद ये है दिखाने का कि आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे ये सारी चीज़ मिल जाए, अदरवाइज़ तो कहीं से भी आप ले लें, लेकिन बीज ऑथेंटिक लें। ऐसा ना हो कि सर्दियों का बीज गर्मियों में ले लें और गर्मियों का बीज सर्दियों में, क्योंकि अक्सर ऐसा रहता है कि कुछ भी भेज देते हैं और वो आप उसको लगा करके वेट करते रहते हैं कि अब फल आएगा, अब फल आएगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। अब इनको एक चीज़ और बताऊंगा मैं, इनको लगाना कैसे है। देखिए ये हो गया हमारा करेला, कद्दू, पेठा, ककड़ी, चपन कद्दू, तोरी, जुकुनी, खीरा, भिंडी, टिंडा, खरबूजा, लौकी। इनको आपने क्या करना है, ओवरनाइट सोक करना है। कहने का मतलब रात को पानी में इनको भिगो दें, अगले दिन निकाल के, जैसे अगर अभी लगाते हैं तो जैसे आ, सर्दी ज़्यादा है बाहर तो ज़मीन में डायरेक्ट ना लगा करके सीड ट्रे में लगाएं या अखबार में लपेट करके गर्माइश वाली जगह पर रखिए। जब ये अंकुरित हो जाएं तो ज़मीन में लगाएं। ये तो ऐसे हो गए। अब इसमें ये टमाटर हो गया, ये धनिया हो गया और ये मिर्च हो गया। इसको हमने कैसे लगाना है, इनका अलग प्रोसेस है। इनका अलग प्रोसेस क्या है दोस्तों, ये टमाटर है, इसको आप एक कसोरे में, मतलब चार छः इंची गहराई हो, उसके अंदर स्कैटर करके उसके ऊपर थोड़ी मिट्टी, हल्की मिट्टी डालिए और इसको पानी दें। ये पौध उगेगी, पौध उग जाएगी जब, तो कम से कम 25 से 30 दिन में ये पौध तैयार होगी, तीन इंची की, चार इंची की या दो इंची की, तब इसको हमें ट्रांसप्लांट करना होता है। इसी सेम प्रोसेस से इस मिर्च को भी आप उगाएंगे और आपका जो मिर्च उग जाएगा, जब पौधा दो तीन इंच या चार इंच का होगा तब आपने उसको बोना, मतलब लगाना है, ट्रांसप्लांट करना है। जैसे कि मैं सैपलिंग्स तैयार करने की विधि बताता रहता हूँ और इन सब की भी प्रैक्टिकली बताऊंगा, वीडियो को देखते रहिएगा, आता रहेगा। तीसरी चीज़ धनिया है, इसको मैंने बताया है कि आपको तीन दिन यानी कि बहत्तर घंटे पानी में भिगोना है, इसके बाद इसको बोना है। पाँच दिन के अंदर ये धनिया आपका उग जाता है। तो इन सब की डिटेल जानकारी के लिए वीडियो, सॉइल और जर्मिनेशन मिक्स, इन सब की जानकारी के लिए जल्द ही मैं वीडियो आप तक पहुंचाऊंगा, ताकि आप सभी अपने घर की ऑर्गेनिक शुद्ध सब्जी खा करके स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और हमारे साथ बने रहिए। दोस्तों, इतनी सारी सब्जियां देखी, इतनी सारी जानकारी देखी, इसके साथ ही कुछ एग्जॉटिक सब्जियां भी आती हैं, कुछ वेजिटेबल्स एग्जॉटिक होती हैं, गर्मियों में भी होती हैं, उनके बारे में मैं जल्द ही आपको बताऊंगा। उनके सीड्स अवेलेबल हो जाए, आ जाते हैं तो उसके बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगा। बने रहिए हमारे चैनल Sameer Singh Garden पे और इस तरह की जानकारियां आपको मिलती रहती हैं ताकि आप स्वस्थ उगाएं, स्वच्छ खाएं और स्वस्थ रहें। धन्यवाद दोस्तों।